Hello everyone, good morning. Himachali blogger and beauty Lattu में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने सुबह ही अपने ब्लॉग को स्टार्ट कर दिया है। बिल्कुल सुबह जैसे मैं सो के उठी तो अभी चाय वगैरह मैंने पी और उसके बाद हम जा रहे हैं। ये जो मैं अभी दिखा रही हूँ ये गाय के लिए खाना है, इसमें कैल्शियम वगैरह हमने डाला है और जैसे गाय का दाला होता है वो।
ठीक है काली।
आज मैं Cowmilking करने वाली हूँ, गाय से दूध निकालने वाली हूँ। first time इस काऊ से मैं दूध निकाल रही हूँ, वैसे बहुत कम मैं ये काम करती हूँ। और ये देखिए मेरे हस्बैंड <laughs> गोबर उठा रहे हैं। इन्होंने बोला तो कि आपने क्यों वैसे ही कर लेते हैं ऐसा सब कुछ काम। तो अभी उस काऊ सेट के अंदर हैं।
अभी मैं करूँगी Cowmilking, क्योंकि वैसे तो ये काम ज़्यादातर मम्मी जी करती हैं, मैंने नहीं किया। इससे मैंने एक बार भी दूध नहीं निकाला है, बस एक बार मम्मी जी के साथ बैठी थी तो तब निकाला था। तो आज देखती हूँ, शाम को भी मैंने निकाला था, जैसे मम्मी जी आ, है नहीं घर पे, हो गए हैं अपने मायके, तो आज सुबह फिर से देखती हूँ। सुबह बहुत ज़्यादा दूध होता है, पता नहीं हाथ में दर्द लग जाती है, देखूंगी अभी निकाल के। बस बस चंचल, दूध देना, दूध दूध गड़बड़ देखा कर दी चंचल कुछ फिर से दिखावा ना तो। हाँ।
आदत नहीं है इतना ज़्यादा दूध निकालने की, क्योंकि होता है ना जब आप कोई काम रेगुलर करते हो तो वो आसानी से हो जाता है, बट अगर आप किसी काम को काफ़ी टाइम तक नहीं करते हो, वो काम आपको भूलता तो नहीं है पर उसको करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। वैसा ही मेरे साथ भी हो रहा है। देखो इतनी देर में मम्मी जी होते तो उन्होंने पूरा दूध निकाल लेना था। वैसे सुबह जैसे इसका पाँच छः लीटर के आसपास दूध होता है, शाम को थोड़ा सा कम होता है, वो तो मैंने निकाल दिया था, वो भी कम ही निकला था जब पिछले कल मैंने इससे दूध निकाला था रात को। सो आज सुबह जब दूध निकाल रही हूँ तो बस थोड़ी सी दिक्कत, हाथों में दर्द लग रही थी मुझे, ये लग रहा था कि बस जैसे तैसे ये दूध निकल जाए बस पूरा। तो ये देखिए मैंने दूध यहाँ पर निकाल लिया है। वैसे ये पूरी बाल्टी होती थी जब सुबह मम्मी जी देते थे, निकालते थे दूध तो पूरी वो निकालते थे, पर आज मैंने थोड़ा सा कम नहीं इससे निकाला है, लगभग एक लीटर दूध कम है ये। अभी उसके बाद आ, मेरा हो रहा है झाड़ू, तो अभी क्लीनिंग का टाइम है। सबसे पहले मैं यहाँ पर ऊपर वाले फ्लोर की क्लीनिंग कर रही हूँ, फिर उसके बाद हम नीचे वाले फ्लोर पे चलेंगे। यहाँ से ही मैं स्टार्ट करती हूँ, या कभी नीचे वाले फ्लोर की पहले कर देती हूँ फिर ऊपर वाले फ्लोर की करती हूँ। धूप यहाँ पर देखिए लग चुकी है। इससे पहले मैंने खाना वगैरह बना दिया, वो मैं सुबह सुबह जल्दी बना देती हूँ क्योंकि जैसे कहीं इधर उधर आना जाना हो तो इसलिए मैं सबसे पहले सुबह उठ के खाना बना देती हूँ और उसके बाद मैं ये काम कर रही हूँ अब।
सो अभी देखिए झाड़ू बस लग ही चुका है, ये वाला फ्लोर ऊपर वाला तो क्लीन हो गया। अभी हम नीचे चलेंगे। तो अभी मैं नीचे के लिए जा रही हूँ। यहाँ से नीचे को जो सीढ़ियाँ हैं, जो पीछे वाले ब्लॉग में भी मैंने आपको दिखाई थी, देखिए अभी वो बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, वो रंगोली भी जो मैंने बनाई थी दिवाली को। सो अभी बस उसके बाद क्लीनिंग करने के बाद अभी मैंने नहलाया शिवा को, उसको लाई हूँ मैं नहला के ऊपर। धूप में थोड़ी देर मैं उसको धूप लगने देती हूँ शरीर को, क्योंकि उससे विटामिन डी मिलती है। तो हमारे वैसे भी धूप थोड़ी सी देर रहेगी यहाँ पर, इसलिए मैं इसको धूप धूप में ही नहलाती हूँ। जब से ही धूप निकलेगी उसी टाइम मैं इसको नहलाती हूँ और फिर धूप में इसकी मसाज भी करती हूँ। पर ये माँ से इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है, ये <laughs> फिर इधर उधर भागता रहता है या फिर ऐसे ही भाग जाएगा, कपड़े पहनाने नहीं देगा, क्योंकि नीचे टाइलें हैं ना वो बहुत ठंडी होती है आजकल। जैसे हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड हो चुकी है, दूर दूर जैसे पहाड़ों पे बर्फ़ भी पड़ रही है, तो इस वजह से यहाँ पर बहुत ठंडी जैसी हवाएं चलती हैं, वैसी ठंड हो चुकी है।
ये जो करे नहीं थे।
काले रंग की भैंस
तो वो नहीं टॉप मॉडल रखी थी नहीं बेस रख रहा था क्यों?
बेस नहीं रखी।
हम्म। पर इसे ना थोड़ा सा हो गया।
तो अभी शिवा को नहलाने के बाद अभी हमारा हो रहा है लंच, क्योंकि दोपहर के लगभग साढ़े ग्यारह हो चुके हैं और अभी हम कर रहे हैं अपना लंच। तो लंच में मैंने बस दाल चावल ही बनाए थे, कुछ खास और कुछ नहीं बनाया, वो मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया। अभी सारे बैठ के खाएंगे। और ये जो वीडियो शूट कर रही है ना, अभी ये शूट भी कर रही थी, उसने अपनी मर्ज़ी से ही ये फ़ोन लाई और अपनी मर्ज़ी से ही ये शूट कर दिया था। तो खाना लंच तो हो गया, अब उसके बाद है बर्तन की तैयारी। तो बर्तनों का तो ढेर लग जाता है, सुबह एक ढेर धोने के बाद अब फिर से दोपहर में ढेर लग जाता है, उसके बाद टी टाइम होता है, फिर फिर से ढेर लगता है। ये तो हर गृहिणी की बात है, हर हाउस वाइफ को ऐसा ही करना पड़ता है। तो बस उसके बाद मैंने कुछ कपड़े धोने को डाले थे, क्योंकि बच्चों और हम बड़ों के सबके बच्चों के कपड़े ज़्यादा होते हैं, जैसे आज आजकल सर्दियों में तो और भी ज़्यादा होते हैं। और कुछ कपड़े मैंने मशीन के अंदर भी डाले हैं, पर वो इतने क्लीन नहीं होते, फिर दाग वगैरह साफ़ नहीं होते, तो मैं नए कपड़े ज़्यादातर हाथ से ही धोती हूँ। फिर बाल्टी मैंने भर के रखी है देखो कपड़ों से, और कुछ मैंने मशीन के अंदर डाल दिए हैं। जो ज़्यादा दाग वाले या नए कपड़े होते हैं उनको मैं हाथ से धो लेती हूँ, बाकी कपड़े मैं फिर मशीन में डाल देती हूँ। तो अभी बस कपड़े मैंने धो लिए, अब इनको सुखा रही हूँ। सूखने में भी यहाँ बहुत टाइम लग जाता है। देखिए धूप यहाँ से बिल्कुल जा चुकी है। तो अभी थोड़ी देर हम देख रहे थे रास्ते की तरफ की, मुझे आज धूप सेकने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। तो आज सोच रही हूँ कि रास्ते में थोड़ी सी धूप दिख रही थी तो वहाँ पे हम सीधे आ गए कपड़े सुखाने के बाद।
शिवा गिरता नहीं नहीं गिरता शिवा। शिवा नहीं गिरता।
बट यहाँ पर भी दो मिनट के लिए ही धूप रहेगी, फिर उसके बाद फिर से चली जाएगी।
शिवा नहीं गिरता।
फिर वो है कि शरीर को जैसे विटामिन डी मिल जाती है थोड़ी देर में।
शिवा नहीं गिरता शिवा।
तो अभी देखिए वहाँ से आ गए, शिवा मेरी गोद में था और सुबह अपनी पापा की गोद में चढ़ गई।
शिवा जब ऐसे अपनी देखता है ना गोद में कि पापा ने उठाया तो बड़ा खुश होता है कि मुझे भी आना है, फिर शर्मा के बोलता है कि हाँ मुझे भी आना है, गोद में पीठ में आना है, जैसे इस तरह से। और शुभी भी नाराज़ हो जाती है जैसे कि हाँ मुझे नहीं उठाया गोद में। तो अभी ये शाम का टाइम है और अभी ये कुछ ब्रोकली के पौधे हैं जिन्हें मैं लगाने जा रही हूँ, जो मैं आपको हाथ में दिखा रही हूँ आपको अभी। तो अभी ये कुछ पौधे थे तो मैंने इनको सोचा दो तीन दिन इनको हो गए रखे हुए, इनको सोच रही थी लगाने की, तो आज मैंने निकाल ही लिया टाइम। दो तीन दिन क्या एक दिन पहले लाए थे तो शाम को लगाना था, बस थोड़े से ही पौधे हैं। तो यहाँ पर जैसे हमने धनिया भी बोया है उसके साथ ही मैं इसको लगा रही हूँ यहाँ पर, पर पता नहीं लगेंगे या नहीं क्योंकि ये पौधे थोड़े से ऐसा लग रहा था जैसे लुढ़क नहीं जाते उस तरह से थे, पर मैं इनको लगा रही हूँ, बस लग जाएंगे, लगेंगे तो मैं आपको भी दिखाऊंगी ब्रोकली साथ साथ में। सो बस यही काम है जो मैं दिखा रही हूँ आपको। काम तो बहुत होते हैं बट पूरे नहीं दिखा पाते आपको, क्योंकि अगर उसमें सब में वीडियो बनाने लगूंगी तो वो टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है फिर। ये देखिए ये मिट्टी बहुत हमारी जैसे काली जैसी लग रही है ना आपको, तो ये जैसे खाद हमारी होती है ना, जो गोबर होता है गाय का, वो बहुत ज़्यादा इसमें पड़ता है, इस वजह से ये काली हो गई है। वैसे चिकनी मिट्टी थी तो यहाँ पर हम बहुत डालते हैं खाद जो गाय के गोबर की, तो इस वजह से ये काली हो। उर्वरक है काफ़ी यहाँ पर। सो बस इसी के साथ ही मैं आज का ब्लॉग भी यहाँ पर ही ख़त्म कर रही हूँ। देखिए बूटे मेरे लग रहे हैं, इनको मैं अब पानी दे दूँगी। सो कैसा लगा ब्लॉग, ब्लॉग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.